कथा बहुत ही मनोरम है। इस story को पूरा सुनिएगा तो आपको बहुत मजा आएगा। Dev Vaani चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, कथा को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए देर न करते हुए कथा को आगे बढ़ाते हैं। अब आपके नए राजा जयचंद्र जी हैं और हम लोग तीर्थ यात्रा पर जा रहे हैं। उसके बाद आएंगे, फिर तो हम आपके साथ ही रहेंगे। आप लोग अपने अपने घर जाओ और राज्य के विकास में अपना अपना योगदान दो। दुखी मन से गांववासी अपने गांव की ओर चल देते हैं और महाराज शैवीर अपने रथ को आगे बढ़ाने का आदेश देते हैं। सभी लोग रथ में सवार होकर अंधेड़ नगर निकलते हुए पहाड़ी के पास पहुंच जाते हैं। इधर पंखुड़ी का विवाह उसके पिता शांतिराम किसी से तय कर देते हैं और अगले दिन उस लड़के की बारात इनके घर आनी है। मित्रों, कथा बहुत रोचक है, बने रहें साथ में। पहाड़ी पर पहुंचकर कनिष्क के पिता शैवीर से पूछते हैं, बेटा, इस पहाड़ी पर दूर दूर तक कोई नहीं दिख रहा। कनिष्क कहता है, पिताजी, इस दुर्गम मार्ग के बाद ही एक सुंदर क्षेत्र में सभी लोग बसे हुए हैं। जैसे ही कनिष्क का रथ उस क्षेत्र के मुख्य द्वार में पहुंचता है, चंदेरी राज्य के पहले से मौजूद सिपाही उनका स्वागत करते हैं। उन सिपाहियों का मंत्री उदयभान सिंह शैवीर को प्रणाम कर बताता है, यहाँ चंदेरी राज्य की सेना इस क्षेत्र की रक्षा करती है और महाराज जयचंद्र ने हमें आपके स्वागत के लिए पहले ही भेज दिया था। यह दृश्य देखकर कनिष्क, शिवांगी और शैवीर अति प्रसन्न होते हैं। उदयभान सिंह कहता है, हमने आपके ठहरने का और विश्राम करने के लिए पास में ही एक खंडहर में रुकने का प्रबंध किया है, जहां खान पान की पूरी व्यवस्था की गई है। शैवीर उदयभान से कहते हैं, तो फिर शीघ्र ही उस ओर चलो। वहां पहुंचकर सभी लोग उस प्यारे से खंडहर को देखकर अति प्रसन्न होते हैं। शैवीर उदयभान को अपने कुछ आभूषण उपहार स्वरूप भेंट करते हैं। कनिष्क के आने की सूचना उधर पंखुड़ी को मिल जाती है। पंखुड़ी को जैसे ही यह सूचना प्राप्त होती है कि कनिष्क अपने पिता व माता के साथ आया है, वह बहुत खुश हो जाती है। उसकी आंखों में आंसुओं की धार फूट पड़ती है। लेकिन पंखुड़ी अपने पिता को दिए वचन के कारण चाहकर भी कनिष्क के पास दौड़ी दौड़ी नहीं जा पाती। तभी पंखुड़ी अपनी सहेली पुष्पा से कहती है, बहन, तुम उनके पास जाओ और बोलो, यदि तुमने और अधिक देरी की तो शायद मेरे प्राण निकल जाएंगे, क्योंकि अगले ही दिन मेरे पिता मेरा विवाह किसी और से तय कर दिए हैं। अब शायद मेरी जिंदगी में दुख और मेरी मौत लिखी है। अब तो पिताजी भी किसी को वचन दे चुके हैं जिसे तोड़ पाना असंभव होगा।
पुष्पा दौड़ी दौड़ी घुड़सवार होकर कनिष्क के विश्राम स्थल पर पहुंचती है, जहां कनिष्क अपने दोनों हाथों को पीछे बांधे पहाड़ी की ओर देख रहा है, जिसके पीछे ही पंखुड़ी का घर है। तभी पीछे कुछ लोगों के हो हल्ले की आवाज आती है। कनिष्क पीछे मुड़ता है और सिपाहियों से कहता है, क्या हुआ? तभी पुष्पा बोल पड़ती है, मुझे कनिष्क से मिलना है और ये लोग रोक रहे हैं। कनिष्क सिपाहियों से कहता है, इसे अंदर आने दो। और पुष्पा मुख्य द्वार से खुले आसमान के नीचे कनिष्क से मिलती है। कनिष्क कहता है, मैं ही कनिष्क हूं, बताएं क्या हुआ? पुष्पा कहती है, मैं पंखुड़ी की सहेली हूं, उस पहाड़ी की ओर देखने से पंखुड़ी आपको नहीं मिलेगी। और पंखुड़ी की कहीं समस्त बातें कनिष्क को पुष्पा बता देती है। कनिष्क यह सुनकर अत्यंत दुखी हो जाता है और अपने आंसुओं की धार को रोक नहीं पाता और उसे पहुंचते हुए कहता है, मैं अभी पंखुड़ी के पास चलता हूं और उसके पिता से मिलता हूं। मैं उसे प्रेम करता हूं, मैं उसे मिलकर ही बता सकूंगा। पीछे महाराज शहवीर इस पूरी वार्ता को सुन लेते हैं और वे कनिष्क से कहते हैं, बेटा तुम्हारा वहां जाना उचित नहीं होगा, क्योंकि उसके पिता किसी को वचन दे चुके हैं, इसलिए हमें उस लड़के के पास जाना चाहिए जो पंखुड़ी से कल विवाह करने वाला है। कनिष्क आग बबूला होकर कहता है, पिताजी पंखुड़ी जब मेरी है तो किसी और से क्या बात करना, अब जो बीच में आएगा उसे मरना होगा। शबीर कहता है, बच्चों जैसी बातें तुम्हारे मुंह से उचित नहीं है। यह कोई युद्ध का मैदान नहीं है, यह एक प्रेम की बात है। और तुरंत शहवीर उदयभान को आवाज देते हैं कि रथ तैयार करो, हम उस लड़के के पास चलते हैं और उसके पिता से भी बात करते हैं। पुष्पा बताती है उस लड़के का नाम क्या है और वह कहाँ रहता है। शहवीर, उदयभान और कनिष्क तीनों उस लड़के के द्वार पर पहुंचते हैं, जहां उस लड़के वीर के पिता शादी के कार्यों में लीन होते हैं। रथ से उतरकर तीनों लोग प्रवेश करते हैं। तभी वीर के पिता चंद्रभान उन सभी की ओर देखते हैं और पूछते हैं, आप लोग कौन हैं? ऐसा लगता है आप सभी किसी राज्य के राजा हो। तभी कनिष्क कहता है, आप सही कह रहे हो, मेरे पिता चंदेरी राज्य के महाराज हैं, मैं उनका पुत्र हूं और यह मेरी सेना की एक टुकड़ी के सेना नायक हैं। क्या आप ही वीर के पिता हैं? चंद्रभान बोला, हाँ, मैं ही वीर का पिता हूं। क्या हुआ बताएं? कनिष्क ने कहा, तो फिर मैं देर ना करके आपसे विनती करता हूं, आप यह विवाह तोड़ दें। चंद्रभान हंसते हुए कहते हैं कि आप क्या कह रहे हैं, हम अवश्य आपकी तरह राजा नहीं हैं, लेकिन हमारी भी इज्जत है, यह नहीं हो सकता। कनिष्क कहता है, क्या आप इसका परिणाम समझते हैं?
शाहवीर कनिष्क को शांत करते हुए चंद्रभान से कहते हैं, हम आपसे विनती कर रहे हैं कि आप यह विवाह तोड़ दें, क्योंकि मेरा पुत्र और शांति राम की बेटी पंखुड़ी एक दूसरे से अति प्रेम करते हैं। यदि आप विवाह कर भी दोगे तो क्या आपका पुत्र और वह पुत्री खुश रह सकेंगे? जरा विचार कीजिए। चंद्रभान बोला, हे राजन, आप सही कह रहे हैं और आप एक महान शासक भी हैं और आपके पुत्र की वीरता और दयालुता को हमने सुना है, लेकिन मैं अपने पुत्र से पूछे बिना कोई वचन आपको नहीं दे सकता। चंद्रभान वीर को अंदर से बुलाने का आदेश अपने नौकर को देते हैं। वीर बाहर आता है। चंद्रभान वीर को समस्त कहानी बताते हैं और कहते हैं, बेटा, हो सके तो यह विवाह तोड़ दो। वीर तेज स्वर में हंसते हुए कहता है, यह क्या कह रहे हैं पिताजी आप? पंखुड़ी को लेकर मैंने कितने ख्वाब बुन लिए हैं, मेरे इस दिल का क्या होगा? रही पंखुड़ी की बात तो मैं उसे संभाल लूंगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि मैं उससे विवाह ना करूं। कनिष्क, तुम सब लोग यहां से जा सकते हो। कनिष्क हाथ जोड़कर वीर से कहता है, हे मेरे प्रिय मित्र वीर, तुम क्यों नहीं समझते? हम एक दूसरे से अति प्रेम करते हैं। मान भी लो, यदि पंखुड़ी से तुम विवाह कर भी लोगे तो वह मौत को गले लगा लेगी, तो क्या तुम खुश रह पाओगे, जी पाओगे? वीर कनिष्क से कहता है, जरूरी नहीं जो चीज चाही जाए वह मिल जाए, कुछ त्याग भी करने पड़ते हैं और यह त्याग तुम्हें ही करना पड़ेगा। कनिष्क अपने गुस्से की आग को शांत करते हुए विनम्रता पूर्वक कहता है, तुम्हें जो चाहिए हमें बताओ, हम तुम्हें देंगे, लेकिन मेरी पंखुड़ी मुझे लौटा दो। अब उसके बिना मैं नहीं जी सकूंगा। मेरे पिता माता के बाद अगर कोई मेरा सहारा है तो वह पंखुड़ी ही है। वीर कनिष्क से कहता है, ठीक है, अगर तुम यही चाहते हो मैं तुमसे कुछ मांगूं तो मैं तुमसे यही मांगता हूं कि तुम मुझसे युद्ध करो, और अगर तुम युद्ध में मुझसे जीत गए तो पंखुड़ी तुम्हारी होगी, लेकिन यह युद्ध मेरे और केवल तुम्हारे बीच होगा। बोलो, क्या तुम तैयार हो? क्योंकि पंखुड़ी के बिना ना तुम जी सकोगे और ना मैं, इसलिए किसी एक को मरना होगा। कनिष्क कहता है, तब तो तुम यह मुकाबला हार गए और योद्धा कभी भी युद्ध से नहीं डरते। मैं तुमसे मुकाबला करने को तैयार हूं, तुम जब बताओ। वीर कहता है, ठीक है, फिर मेरा और तुम्हारा मुकाबला कल सूर्य उदय के साथ प्रातः काल होगा। तब तक आप सभी लोग चाहो तो यहीं रुक सकते हो। शहवीर और सभी लोग वहीं रुक जाते हैं और प्रातःकाल सूर्योदय के साथ दोनों योद्धा मैदान में अपनी अपनी तलवार के साथ उतरते हैं। इधर दोनों पुत्रों के पिता अपने अपने पुत्र की जीत की कामना करते हैं और ईश्वर से यही प्रार्थना करते हैं, जीत या हार किसी की हो, लेकिन प्राण किसी के न जाएं।
दोनों योद्धाओं की तलवार आपस में टकराती है और युद्ध का शंखनाद शुरू हो जाता है। कनिष्क और वीर में बहुत ही वीरता के साथ एक दूसरे की हट को तोड़ते हुए तलवारों की बौछार एक दूसरे पर होती जाती है। कुछ समय बीत जाने के बाद युद्ध का परिणाम कुछ नहीं निकलता। वीर की वीरता आज कनिष्क से कहीं अधिक तेज है। कनिष्क अपने आप को शांत करने की कोशिश करता है, लेकिन वह पंखुड़ी के प्रेम में इतना दीवाना हो चुका है और उसको पाने की लालसा में वह युद्ध के कई महत्वपूर्ण पहलुओं को भूल चुका है। आज केवल कनिष्क के प्रहार जोरदार हैं, लेकिन उस प्रहार में कोई भी चतुराई नजर नहीं आती और अंततः वीर की तलवार कनिष्क की गर्दन पर जा बैठती है। जैसे ही वीर की तलवार कनिष्क की गर्दन पर बैठती है, कनिष्क बिल्कुल शांत सा अपनी तलवार लिए खड़ा सा हो जाता है। वीर चाहता तो कनिष्क का वहीं अंत कर सकता था, लेकिन वीर छोड़ देता है और इस प्रकार कनिष्क की हार हो जाती है। वीर कनिष्क से कहता है, तुम पंखुड़ी को हार गए। मित्रों, रोचक कहानी है। Dev Vaani चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बने रहें, कहानी को लाइक जरूर करें। कनिष्क वीर से कहता है, नहीं दोस्त, मैं पंखुड़ी को ही नहीं अपने जीवन को भी हार गया हूं। आज मेरे अहंकार ने मुझे हरा दिया है, तुम जीत गए मित्र। वीर कहता है, मुझे मित्र मत कहो। और उधर पंखुड़ी और उसके पिता शांति राम भी आ जाते हैं। पंखुड़ी कनिष्क की हार को देखकर रोने लगती है। कनिष्क आंखों में आंसू लिए पंखुड़ी से कहता है, मुझे माफ कर देना, मैं तुम्हें हार गया। पंखुड़ी कहती है, आप मेरी इच्छा के विरुद्ध आप मुझे दाव पर लगा नहीं सकते। कनिष्क कहता है, मुझे माफ कर दो, अब मैं तुम्हारा नहीं रहा। पंखुड़ी वीर से कहती है, हे वीर, तुम मुझे भले पालो, लेकिन मेरे दिल से कनिष्क को तुम कैसे निकाल सकोगे। वीर उस करुणामय दृश्य को देखकर पिघल जाता है और वह कनिष्क से कहता है, तुम मुझे पहचान ही नहीं सके मैं कौन हूं। वीर के इतना बोलते ही सभी लोग वीर की ओर देखने लगते हैं। कनिष्क कहता है, कौन हो तुम? वीर बोला, मैं स्वर्गीय महाकुंभा का पुत्र हूं, जिनको तुमने मार दिया। तब से मैंने प्रण किया था मैं तुमको जरूर हराऊंगा। मेरी शिक्षा अच्छे गुरुओं के बीच हुई, इसलिए मेरे पिता ने जो गलत कार्य या कहा जाए गलत कर्म किए, इसलिए मैंने तुमको नहीं मारा, वरना यह तलवार तुम्हारे खून से सनी होती। मुझे जब ज्ञात हुआ कि तुम्हारी एक प्रेमिका भी है, तो मैंने यह सब रचित योजना बनाई और मैं यहां आकर बस गया। मुझे पता था तुम यहां आओगे। फिर पता चला शांतिराम जी अपनी बेटी के लिए लड़का देख रहे हैं।
तो मैं अपने सेनापति चंद्रभान को अपना पिता बनाकर शांति राम जी के पास भेजा और उन्होंने अपनी बेटी का विवाह मेरे साथ तय कर दिया। यदि तुम ना भी आते तो भी मैं यह विवाह ना करता। इतनी तो दया मेरे दिल में भी है। बस आज मेरा प्रण पूरा हो गया। हे कनिष्क, तुम हार के भी जीत गए, लेकिन तुम अपने पूरे जीवन काल की इस रचना में मुझे याद रखोगे कि एक वीर से तुम हार गए। कनिष्क कहता है, सही कहा, मेरे पूरे जीवन में तुम्हारा नाम भी लिया जाएगा। मैं आज तक कभी किसी से युद्ध में नहीं हारा। तुम्हें वह पहले इंसान हो जिससे मैं यह युद्ध हारा हूँ, लेकिन खुशी है कि तुम्हारा प्रण भी पूरा हो गया। शांति राम से कहता है, जाइए अपनी बेटी का विवाह आप कनिष्क के साथ कीजिए। और इतना कहकर वीर अपने सेनापति के साथ वहाँ से चला जाता है। कनिष्क और पंखुड़ी एक दूसरे के गले लग जाते हैं। कनिष्क और पंखुड़ी को देखकर ऐसा लगता है मानो चाँद की रोशनी से सूर्य की किरणें बाहर निकल रही हों और वह बरसात कर रही हों, ज़मीन पर इस बरसात का मेला लगा हो। पंखुड़ी कनिष्क को अपनी बाहों में जोरों से समेटे कहती है, तुमने इतना समय क्यों लगाया? कनिष्क कहता है, अब यह सब बात शादी के बाद बताऊँगा। और दोनों लोग हंसने लगते हैं। तभी शहवीर कनिष्क से कहते हैं, चलो शादी की तैयारी हम लोगों को भी करनी है। पंखुड़ी कनिष्क को गले से हटाकर सर पर पर्दा करके शहवीर के पैर छूती है। शहवीर उसे आशीर्वाद देते हुए कहते हैं, बेटी तुम चाँद का टुकड़ा हो, अब अपने पिता के साथ जाओ। और सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। और शाम को ढोल नगाड़ों के साथ कनिष्क और पंखुड़ी का विवाह हो जाता है। विवाह के उपरांत कनिष्क और पंखुड़ी खंडहर में बने छोटे से कमरे में जीवन की उस सुहानी यादों को एक दूसरे की बाहों में जीते हैं और प्रेमियों की हज़ारों बातों को जो एक दूसरे से करनी बाकी थी उन्हें करते हैं। रात छोटी हो जाती है, लेकिन वह बातें खत्म नहीं होती। दो दिन बीत जाने के बाद शहवीर और शिवांगी अपने बेटे और बहू से कहते हैं, हम तीर्थ यात्रा पर जा रहे हैं, तुम लोग अपना ख्याल रखना। कनिष्क कहता है, हम भी यही बात करने के लिए ही आपके पास आ रहे थे और हम सभी चारों लोग तीर्थ यात्रा पर आज ही चलते हैं। इधर शांति राम को कनिष्क संदेश भिजवा देता है कि आज सभी लोग यहाँ से जा रहे हैं। उधर शांति राम को कनिष्क संदेश भिजवा देता है कि आज सभी लोग यहाँ से जा रहे हैं। शांतिराम पिता के कर्तव्यों का पालन करते हुए वहाँ पहुँच आते हैं और अपने दामाद और अपनी बेटी को आशीर्वाद देते हैं और कहते हैं, आज से कनिष्क और उसका परिवार ही तुम्हारा परिवार है। कोई भी ऐसा कार्य मत करना जिससे तुम्हारे पिता के मान सम्मान को ठेस पहुँचे और अपने सास ससुर की सेवा भगवान की तरह करना।
पंखुड़ी अपने पिता को गले लगाकर विदाई के उस क्षण में रोने लगती है। यह सभी बातें कनिष्क सुन लेता है और कनिष्क पंखुड़ी के पिता शांतिराम से कहते हैं, आप मेरे तरफ से निश्चिंत रहें, आपकी बेटी बहुत अच्छी है और जैसा इसका नाम है हम सभी उसको वैसे ही रखेंगे। इतना सुनकर शांतिराम कनिष्क को गले लगाकर रोने लगते हैं और इस तरह सभी लोग एक दूसरे से विदा हो लेते हैं। कनिष्क, पंखुड़ी और शहवीर और शिवांगी रथ पर सवार होकर तीर्थ यात्रा के लिए निकल पड़ते हैं। वैसे तो कभी कनिष्क और पंखुड़ी को एक दूसरे को समझने का कोई खास मौका तो नहीं मिला। इस तीर्थ यात्रा के बहाने ही सही कनिष्क और पंखुड़ी एक दूसरे को काफी जान भी लेंगे। कई बार ऐसे खुशनुमा मौसम आते हैं जब शिवांगी और शहवीर कनिष्क और पंखुड़ी को अकेला छोड़ इधर-उधर घूमने के लिए कह देते हैं। एक दिन केदारनाथ की यात्रा के दौरान मौसम काफी विचित्र सा होता है, मानो जैसे बादल ना कब जाने फट पड़े। सभी चारों लोग एक आश्रम में रुके होते हैं। चंद किलोमीटर की दूरी पर ही भगवान भोलेनाथ का मंदिर होता है। कनिष्क माता पिता और पंखुड़ी से कहते हैं, मौसम तो काफी खराब सा लग रहा है, इसलिए हम लोगों को अभी आश्रम में ही रुकना चाहिए। मौसम के कुछ ठीक होते ही हम लोग भगवान भोलेनाथ के दर्शन करने निकलेंगे। तभी कनिष्क की मां शिवांगी कहती है, हाँ बेटा, तुम सही कह रहे हो, वैसे भी हम लोग काफी थक चुके हैं, तो आज रात यहीं विश्राम भी हो जाएगी। अभी तो शाम हुई है, अब कल सुबह ही दर्शन के लिए चलेंगे। जाओ तुम और पंखुड़ी अपने कक्ष में विश्राम करो। जाकर हमारी देखभाल में पंखुड़ी बहुत थक गई है। तभी पंखुड़ी कहती है, नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं बिल्कुल भी थकी नहीं हूं। शिवांगी कहती है, हाँ मुझे पता है तुम कितना थकी हो, लेकिन तुम खुद कुछ बोलोगी नहीं। जाओ अच्छा अपने कमरे में जाओ। चारों लोगों की सुरक्षा में जो सेना भेजी जाती है वह भी अपने विश्राम के लिए चली जाती है और कुछ पहरेदार सुरक्षा के लिए आश्रम के बाहर खड़े हो जाते हैं। इधर कनिष्क पंखुड़ी को लेकर दूसरे अपने कक्ष में चला जाता है। तभी कनिष्क पंखुड़ी से कहता है, आज पंद्रह दिन बीत गए, पता नहीं चला। पंखुड़ी कहती है, हाँ आप सही कह रहे हैं, अच्छा ही हुआ हम लोग माँ और पिताजी के साथ आ गए। कनिष्क कहता है, हाँ तुम सही कह रही हो। पंखुड़ी कनिष्क से कहती है, आप काफी थक गए हैं, आप विश्राम कीजिए। कनिष्क अपने बिस्तर पर लेट जाता है। तभी पंखुड़ी कनिष्क के पैर दबाने लगती है। कनिष्क कहता है, यह तुम क्या कर रही हो? पंखुड़ी बोली, अपने पत्नी धर्म का पालन कर रही हूं। कनिष्क बोला, नहीं तुम ऐसा मत करो, मेरे पैरों में दर्द नहीं हो रहा, आओ मेरे बगल में बैठो। पंखुड़ी कनिष्क के बगल में बैठ जाती है। कनिष्क कहता है, तुम बहुत ही अच्छी हो, मुझे माफ कर देना अगर मैंने जाने अनजाने में कोई भी गलती की हो। मैंने तुम्हें बहुत तड़पाया है। मैं अपने वादे के मुताबिक जल्द ही तुमसे मिलने नहीं आया। कोई बात नहीं, मैं समझ सकती हूँ आप किन हालातों से गुजर रहे हैं। फिर मेरी परेशानियां इतनी बड़ी नहीं थी, फिर आपके साथ तो बहुत कुछ गलत हुआ है, पंखुड़ी ने कहा। कनिष्क हंसते हुए कहता है, यही तो जीवन है। कनिष्क पंखुड़ी की ओर देखता है कि पंखुड़ी जब से आई है तब से बहुत शांत रहती है, इसलिए कनिष्क पंखुड़ी का हाथ पकड़कर कहता है, अच्छा आओ हम लोग बाहर झरने के पास चलें। पंखुड़ी धीमी आवाज में कहती है, ठीक है। कनिष्क कहता है, मैं तुमको तब ही बाहर ले जाऊंगा जब तुम थोड़ा हंस दोगी। पंखुड़ी कनिष्क की यह बात सुनकर शर्माते हुए हंसी के साथ बिस्तर से उतर जाती है। कनिष्क पंखुड़ी का हाथ पकड़कर झरने के पास ले जाता है। कनिष्क पंखुड़ी से कहता है, तुम्हारे प्यार को देखकर ही मुझे भी तुमसे प्यार हो गया था। मैं नहीं चाहता कि तुम इस तरह शांत सी रहो। अगर कोई गलती मुझसे हुई है तो बताओ। पंखुड़ी कहती है, नहीं आपसे कोई गलती नहीं हुई है, और फिर आप तो इतने अच्छे हैं कि गलती आपसे हो ही नहीं सकती। कनिष्क पूछता है, तो फिर तुम्हारी इस उदासी का क्या कारण है? क्या पिताजी की याद आ रही है? पंखुड़ी रोते हुए कनिष्क के गले लग जाती है और कहती है, हाँ। कनिष्क कहता है, ओह यह बात है, अच्छा ठीक है, मैं तुम्हें कल ही तुम्हारे पिता के पास ले चलता हूँ। पंखुड़ी कहती है, नहीं पहले हम लोग तीर्थ यात्रा पूरी कर लें। कनिष्क कहता है, इस तरह मन में उदासी लिए भगवान के दर्शन करोगी, भगवान भी दुखी हो जाएंगे। कनिष्क की इस बात को सुनकर पंखुड़ी हंसने लगती है। कनिष्क कहता है, ऐसे ही हंसती रहा करो, मुझे हंसते हुए इंसान बहुत अच्छे लगते हैं। तभी कनिष्क पंखुड़ी के माथे को चूम लेता है। पंखुड़ी उसे जोरों से गले लगा लेती है और दोनों लोग मोर और मोरनी की तरह इसी झरने के पास बैठकर ढेर सारी बातें करने लगते हैं। दोनों लोग बातों में इतना मदहोश हो जाते हैं कि कब शाम के साय से रात के अंधेरे में समय बीत जाता है पता ही नहीं चलता। पंखुड़ी मुस्कुराते हुए कनिष्क को उठाते हुए कहती है, काफी समय हो गया है, चलिए खाने का समय हो रहा है और माता पिताजी भी इंतजार कर रहे होंगे और हम लोगों की बातें तो यूं ही चलती रहेंगी। कनिष्क कहता है, अब तो तुम खुश हो ना?
पंखुड़ी हंसते हुए कहती है, हाँ मेरे राजकुमार, मैं बहुत खुश हूँ जो मुझे आज आपसे इतनी सारी बातें करने का मौका मिला। कनिष्क हंसते हुए उठ खड़ा होता है और पंखुड़ी से कहता है, अभी तो शुरुआत है। और दोनों लोग मटकते हुए वहां से चले जाते हैं और इस तरह दोनों लोग एक दूसरे के करीब आने लगते हैं। रात का भोजन कर सभी लोग अपने अपने कक्ष में सो जाते हैं और अगले दिन केदारनाथ में भगवान भोलेनाथ का दर्शन कर तीर्थ यात्रा में आगे बढ़ जाते हैं। कुछ माह के बाद जब तीर्थ यात्रा पूर्ण हो जाती है तो सभी लोग राजमहल की ओर लौटते हैं, लेकिन कोई नहीं जानता अब आगे क्या होने वाला है। तभी रास्ते में शहवीर और शिवांगी के जीवन का अंत हो जाता है। कहते हैं हंस के बिना हंसनी और मोर के बिना मोरनी के प्रेम का कोई अस्तित्व नहीं होता। उसी प्रकार से शहवीर और शिवांगी के जीवन का संबंध एक दूसरे की सांसों से बना होता है और इस तरह इनकी भी एक प्रेम कहानी का अंत हो जाता है। अपने पिता और माता के जीवन का अंत होता देख कनिष्क दुख को संभाल नहीं पाता और पंखुड़ी संभालते हुए कहती है, एक दिन सभी का ऐसा ही अंत होना है, आप अपने आप को संभालो वरना मैं भी टूट जाऊंगी। दोनों लोग एक दूसरे को संभालते हुए रोते हैं। कनिष्क अपने आप को संभालते हुए अपने माता पिता का अंतिम संस्कार करता है और उनकी अस्थियों का विसर्जन गंगा के प्रवाह में कर देता है। और कुछ समय के बाद पंखुड़ी और कनिष्क अपनी माँ और पिता का दर्द लिए राजमहल लौट आते हैं और इधर जयचंद्र राज्य को अच्छे से संभाले होता है। जयचंद्र महाराज शहवीर और महारानी शिवांगी, जिनको अपनी माँ और पिता की तरह मानता है, को कनिष्क और शिवांगी के साथ ना होता देख व्याकुल हो जाता है। जयचंद्र कनिष्क से पूछता है, माँ और पिताजी कहाँ हैं? कनिष्क जयचंद्र के गले लग रोने लगता है और जयचंद्र को माँ और पिताजी की मौत के बारे में सारी खबर सुनाता है। जयचंद्र इस गम में डूब जाता है। तभी कनिष्क जयचंद्र को संभालते हुए कहता है, इस तरह राजा का टूट जाना उचित नहीं है। इस राज्य को तुम्हें ही संभालना होगा। तुमने तो इस राज्य पर कितने बड़े बड़े संकट आए हैं देखा है और उसका मुकाबला भी किया है। फिर इस दुख की घड़ी में भी अपने आप को संभालना होगा। जयचंद्र कनिष्क के पैरों में पड़ जाता है और कनिष्क से कहता है, हे राजा, यह राज आप ही संभालो, मुझसे इतना बड़ा भार उठाया नहीं जाता। जयचंद्र के बहुत कहने पर भी कनिष्क राजा का पद नहीं लेता और जयचंद्र को ही राजा बने रहने का आदेश देता है। और फिर एक दिन राजमहल में राजा जयचंद्र की सभा लगती है। कनिष्क आ जाता है। कनिष्क राजा जयचंद्र और उस भरी सभा में सभी से कहता है।
आपके राजा जयचंद्र का हम विवाह करने की सोच रहे हैं और मैंने इसके लिए सुंदरवन राज्य के राजा की बेटी को जयचंद्र की धर्मपत्नी बनाने के बारे में सोचा है। यदि आपके राजा जयचंद्र को ठीक लगे तो मैं उनकी बेटी से शादी की बात पक्की कर लूं। कनिष्क के इतना बोलते ही जयचंद्र अपना सिंहासन छोड़ कनिष्क के पास आ खड़े होते हैं और नीचे सिर झुकाकर कहते हैं, आप मेरे लिए किसी देवता से कम नहीं हैं। आपके पहले ही मुझ पर बहुत उपकार हैं। आप मेरे हाँ या ना का समर्थन ना लें। आप मेरे लिए जो कुछ भी करेंगे वह मेरे लिए अच्छा ही होगा। कनिष्क कहते हैं, मुझे देवता की उपाधि मत दो। मैं चाहता हूं एक बार तुम उस लड़की को देख लो जो तुम्हारी पत्नी बनेगी। जयचंद्र हाथ जोड़कर कनिष्क से कहते हैं, कृपया आप ऐसा कहकर मुझे शर्मिंदा ना करें, मेरी ओर से हाँ है। जयचंद्र कनिष्क से कहता है, आज हम सभी सभा में यह विचार कर रहे थे कि राज्य के अंदर एक बंजर जमीन पड़ी हुई है, तो क्यों ना उस पर महाराज शैवीर और मां शिवांगी और उनके सभी पुत्रों की विशालकाय मूर्तियां बनवा दी जाएं, यदि आपकी अनुमति हो तो। कनिष्क कहते हैं, यह विचार तो काफी अच्छा है, और फिर वह भूमि बंजर है तो उस पर खेती भी नहीं हो सकेगी, लेकिन मेरी राय में केवल पिता और माता की मूर्ति उचित होगी और बाकी खाली पड़ी जमीन पर गरीबों के लिए मकान बनवा दिया जाए, क्योंकि राज्य में कई ऐसे लोग हैं जिनके पास खुद का कोई आवास नहीं है और है भी तो वह झोपड़ी में रह रहे हैं। इसलिए अगर उन्हें थोड़े अच्छे मकान मिल जाएंगे तो उनका अच्छे से गुजारा हो सकेगा। कनिष्क इतना बोलकर वहां से चल पड़ते हैं। तभी जयचंद्र कनिष्क की इच्छा को अपने आदेश में बदलकर कार्य चालू करवा देने का आदेश देते हैं। कुछ समय के बाद पंडित द्वारा निकाली गई तिथि को जयचंद्र का विवाह हो जाता है। सभी लोग प्रेम पूर्वक जीवन जीते हुए अपने कर्तव्यों का वहन करते हैं और समय के साथ कनिष्क और जयचंद्र पिता बन जाते हैं। कनिष्क के दो पुत्र व एक पुत्री होती है, जबकि जयचंद्र के एक पुत्र और एक पुत्री। यह विशाल परिवार जिसमें सभी लोग एक दूसरे से प्रेम पूर्वक मिलजुल कर रहते हैं। राज्य में कोई भी बड़ा संकट आता है तो वह कनिष्क और जयचंद्र मिलकर ही उसका सामना करते हैं। जयचंद्र भले राजा के पद पर हों, लेकिन वह अपना राजा कनिष्क को ही मानता है और कभी भी ऐसा कोई कार्य नहीं करता जो कनिष्क के दिल को चोट पहुंचाए, और कनिष्क भी उसे अपना छोटा भाई जैसा प्रेम देता है। दूर दूर के राज्यों में महाराज शैवीर, कनिष्क और जयचंद्र का नाम फैल जाता है।
और लोग अपने बच्चों को प्रेरणा देते हैं कि कनिष्क की तरह बनो और मित्र जयचंद्र की तरह हो। और इस तरह मित्रों, इस कथा का समापन होता है। इस कथा के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, कमेंट में जरूर लिखकर बताइएगा।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी, अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।